सब्सक्राइब कीजे मूवी स्टॉक को और बेल आइकन दबाए ताकि सी रिलेटेड कोई भी डीटेल आप मिस ना कर सके हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं इंफिनिटी वर मूवी के रनिंग टाइम के बारे में तो क्या है वो चली देखते हैं सो फेंड्स पहले इस फिल्म की रनिंग टाइम थी 156 मिनेट फिर कुछ सिंस काटे गए इंटरनेशनल नेवल पर जिसे देखकर इस फिल्म के डायेक्टर ने ये डिसिजन लिया कि वो इस फिल्म को पूरी दुनिया में सिर्फ 149 मिनेट्स की रिलीज करेगे ताकि कोई दिफेंस इस बात को लेकर ये ना जगड़ा करे कि हमने ये फिल्म ज़्यादा देखी है और आप लोगों ने कम और ये फिल्म हमारे इंडिया में भी 149 मिनेट्स की ही है यानी 2 घंटे 29 मिनेट्स और जो सिंस काटे गए है उसके बारे में आपको पता है वेल्स जिनने नहीं पता तो मैं उन्हें बता दू इंटरनेशनल सेंसर बोट्स को ये लग रहे थे के फिल्म के कुछ सिंस वोईलेंस है जिनने अगर बच्चे देखे गे तो उन पर काफी बुरा असर पड़ेगा इसलिए उस सिंस को फिल्म में से काट दिया गया तो अब आप ये बुछोगे के बाहर के देशों में भी सेंसर बोट्स होते हैं वेल्स तो वहां के सेंसर बोट्स हमारे इंडियन सेंसर बोट्स की तरह तो बिल्कुल भी नहीं है और ये सारे सेंसर बोट्स एशिया चाइना के है जबके अमेरिका की तरफ से इस फिल्म को पीजी 13 क की रेटिंग मिली थी और इस फिल्म के रणिंग टाइम भी बड़े थे और वो थे 156 मिनेट्स लेकिन फिर जैसा के मैंने आपको बताया के ये फिल्म इंटरनेशनल नेवल पर काट दी गई है इसलिए इस फिल्म के डिरेक्टर ने ये डिसाइड किया कि वो इस फिल्म को इंफिनिटी वार मूवी की रणिंग टाइम रिविल की थी उसका नाम था BBFC जिने कहा जाता है British Board of Film Clarification जो अमेरिका की रणिंग टाइम से लेकर फिल्म की रेटिंग सेट करती है वेल तो मेरे हिसाब से अब आपके इंफिनिटी वार के रणिंग टाइम को लेकर हर एक स्ट्राइक करना विल्कु निमत भूलीएगा तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तिल देन बाई